क्या आपको पता है कि जो एरो प्लेंस होते हैं वो ताज महल के उपर से क्यों नहीं उड़ सकते और क्या आपको पता है कि जो बड़े बड़े टावर्स होते हैं उन पर जो रेड लाइट लगी होती है वो क्यों लगी होती है और क्या आपको पता है कि जो हमारी आँख होती है वो कितने मेगा पिक्सल्स की होती है हेलो दोस्तों मैं हूँ कुस्पेंदर और आप देख रहे हैं यूटूब का अमेजिंग नालेज विद फैक्ट्स चेनल आज के इस वीडियो में हम आपको 10 आएसे अमेजिंग और इंट्रेस्टिंग रेंडम फैक्ट्स को बताएंगे जिनको सुनकर आपके मुझसे एक की लाइन निकलेगी आउसम सो लेट्स बीगेन फैक्ट्स नमबर वन जो लोग ये मानते हैं कि धर्ती फ्लायट है अनुरी गोल दिख रही है । आमेजिंग! फैक्ट्स नमबर टू बैट्रीज तो आप जानते हूंगे सेल्बैट्रीज और दुनिया के हर तरह के बैट्री तो आप मान लो कि इस दुनिया के सारे इलेक्ट्रिक सप्लाई को काट दिया जाए या फिर मालो की सारी बिजली संसार से लुपत हो जाए तब हम बैटरी यूज करेंगे तो क्या आपको बता है कि बैटरी को यूज करके हम पूरे संसार को कितनी देर तक चला सकते हैं अगर पूरे दुनिया के बैटरी को मिला दें तो सिर्फ वो पूरे दुनिया के सप्लाई को 10 मिनिट तक ही मीट कर पाएगी बस Fact No.3 क्या आपने अपने सरीर पर किसी पार्ट पर टेटू बनवाया है जब टेटू बनने की मसीन आपके सरीर पर चलती है तो वो 50 टाइम पर सेकेंड से भी जदा आपके बाड़ी में छेंद करती है मनलब एक सेकेंड में 50 भार छेंद करती है आपके बाड़ी में तब जाकर टेटू बनता है Oh My God Fact No.4 सिडनी के परामाता रिवर में 102 साल पुराना एक सिप मौजूद है एक ऐसा सिप जो की सड़ा नहीं है पर वो एक जंगल में बदल गया है और वो तेरता है अब भी Fact No.5 कैटर पिलर नाम का एक जीव होता है और उसके पास दो नहीं बलकि 12,000 आख्यों होती है Can you believe that? Fact No.6 क्या आपने कभी सोचा है कि बड़े-बड़े बिल्डिंग्स और बड़े-बड़े टावर्स में जो ये रेड लाइट होती है ये क्यों लगी होती है तो बात ये है कि पहले के टाइम पे जब हेलिकाप्टर उड़ते थे तो वो बिल्डिंग्स से टकरा कर क्रेस हो जाते थे जदत थे ठंड के टाइम पे ऐसा होता था क्योंकि उस टाइम पे फौग होता था आस्मान में तो इसी प्राबलम को ठीक करने के लिए टावर्स पर रेड लाइट लगा दिया गया था ताकि जब हेलिकाप्टर वाले देखें तो हेलिकाप्टर की दिसा को मोड दें अगर वो बिल्डिंग वाले एरिया में उड़ रहे हो तो इसी लिए ये रेड लाइट टावर पर लगाया गये थे हैक्टस नमबर सेवन क्या आपको पता है कि एर इंक नाम का एक डिवाइस होता है और अगर आप उसे अपनी कार के सेलेंसर में लगा दोगे जहां से धुआ निकलता है और कार को चला कर जब वापस घर को आओगे तो आप देखोगी कि वो पोलूशन्स को इकठा करके इंक में बदल दिया है लिखने वाली स्याही में आमेजिंग अपनी धरती पर जहां तक इंसान हैं मलब जितने एरिया में इंसान मौझूद हैं उन सारे एरिया में लगभग अर्थ कुईक का एक बार एक्सपिरियंस जरूर हुआ है मलब दुनिया में हर जगा भुकम्प आया है पर नार्थ डकोटा ही एक ऐसी जगा है पूरे धरती पर जहां पर एक भी अर्थ कुईक नहीं आया है ये एक फैक्ट है फैक्ट्स नमबर 9 साल 2006 में एक लोग पास किया गया था एक कानून पास किया गया था कि ताज महल के उपर से कोई भी प्लेन या फिर कोई भी हेलिकाप्टर या फिर कोई भी फ्यूचर की एर वैकिल्स उड़ाने नहीं दी जाएगी ये गैर कानूनी होगा ये इसलिए किया गया था कि ताज महल को पॉल्यूशन से दूर रखा जाए वहाँ के बिजिटर्स भी फूल टाइम बिता सकें जिसे कि आपको पता होगा कि एरो प्लेन भी बहुत पॉल्यूशन करते हैं है अक्ट्स नमबर 10 क्या आपको पता है कि हमारे आँख कितनी मेगा पिक्सल्स के हैं बहुत सारे साइन्टिफिक कल्कुलेशन के बाद डाक्टर रोजर क्लर्क ने ये बताया कि इनसानी आँख 576 मेगा पिक्सल्स के होते हैं किसी भी हाइटेक मोबाइल से भी जादा और क वालिटी भी एकदम 4K Ultra HD ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बाक्स में बताना दोस्तों वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कीजे और यदि इसे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजे थैंक्स फार वाचिंग दिस वीडियो